किसानों को और सशक्त बनाने के लिए केंद्र सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू की थी इस योजना के तहट किसानों को 3-4 लाख रुपे तक का लोन बेहत कम ब्यास पर दिया जाता है इस रिन राशी को किसान अपनी खेती में निवेश कर सकता है या बीज भोजन जैसी चीजे खरीच सकता है किसान क्रेडिट कार्ड के जरीए किसानों को कम ब्यास दरों पर कर्ज मिलता है इस पर ब्यास दर 2 फीसदी तक हो सकती है किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड योजना के 1.6 शून्य लाख रुपे तक का लोन बिना किसी सिक्योरिटी के मिलता है इससे किसानों को काफी राहत मिलने वाली है जिस भी किसान के पास किसान क्रेडिट कार्ड है वह किसान तीन लाख रुपे तक की रिन राशी निकाल सकता है इसके अलावा यदि किसान अपने किसान क्रेडिट कार्ड खाते में बचट करते हैं तो उन्हें अधिक ब्यास दर मिलती है क्या है किसान क्रेडिट कार्ड? किसान क्रडिट कार्ड बैंको द्वारा जादी किये जाते हैं सरकार का उद्देश्य किसानों को क्रिशी वस्तूओं जैसे खाद, बीस, कीटनाशक आदी की खरीब के लिए रिन प्रदान करना है दूसरा उद्देश्य यहा है कि किसानों को साहुकारों से रिन लेने की आवर्शक्ता नहीं है जो अत्यधिक ब्याज लेते हैं KCC सबसे सस्ता रिन अगर ब्याज दर की बात करे तो इसके आसपास कोई लोन स्कीम नहीं है KCC के माध्यम से किसान 5 साल में 3 लाख रुपे तक का अलपावधी रिन KCC से ले सकते हैं किसानों को 9 फीसदी की दर पर कर्ज मिलता है इसके बाद सरकार 2 फीसदी की सबसिडी देती है जिन किसानों ने अभी तक किसान क्रेडिट कार्ड नहीं लिया है और क्रिशी कार्यों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड बनवाना चाते हैं वे किसान अपने नजदी की बैंट में जाकर संपर्ग कर सकते हैं इसके लिए किसान को अपनी जमीन से संबंधित दस्तावेज जैसे खसरा, खतौनी, जमीन की रसीद और बंटवारे के काज़ाद जमा करने होंगे